Hello everyone, welcome to Bhailog digital. मेरा नाम है तलहा और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप इस तरह की manipulation कैसे बना सकते हैं फ़ोटोशॉप में। मुझे नहीं पता इस manipulation क्या कहना चाहिए, तो हम इसको कह लेते हैं swimming on the road. By the way, ये मेरा अपना कॉन्सेप्ट नहीं है, ये एक इंडियन यूट्यूबर I guess दुरल नाम है उसका, तो ये उसका कॉन्सेप्ट है। तो मैं उसके tutorial का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो मैं ये फ़ाइल बंद कर देता हूँ ताकि हम इसको शुरू से बना के दिखा सकें आपको। तो ये मेरे पास ओरिजिनल रोड की फ़ाइल है और मेरे पास जो सब्जेक्ट है वो ये है। इसको सबसे पहले मैं कॉपी करके इधर ले जाऊँगा। उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो इसका लॉक है वो ओपन करेंगे, कंट्रोल ए दबाएंगे तो ये सारा सेलेक्ट हो जाएगा, कंट्रोल सी दबाएंगे तो ये कॉपी हो जाएगा और यहाँ पर जाके जब कंट्रोल वी दबाएंगे तो ये यहाँ पर पेस्ट हो गया है। हम इसको यहाँ पर प्लेस कर लेते हैं। अच्छा, ये देखने के लिए कि ये बिल्कुल रोड के दरमियान में है, आप क्या कर सकते हो कि यहाँ पर जाके इसकी ओपेसिटी जो है वो कम कर सकते हो। उससे ये अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कहाँ पर हमने प्लेस करना है। तो मैं इसको थोड़ा सा रिसाइज़ भी कर लूँगा और सेंटर भी कर लूँगा। मेरे ख्याल से यहाँ पर ठीक है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर प्लेस कर लेंगे। इसकी ओपेसिटी दोबारा फुल कर देते हैं, थोड़ा जूम इन कर लेंगे। तो हमने अभी क्या करना है कि अपना जो सब्जेक्ट है सिर्फ उसको सेलेक्ट करना है और हमें इसमें जो सिलेक्शन है वो ज़रूरी नहीं है कि बहुत ही कमाल किस्म की हो, नॉर्मल सी भी सिलेक्शन हो तो गुजारा हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जाएंगे और क्विक सिलेक्शन टूल सेलेक्ट कर लेंगे और इसकी हम नॉर्मल सी सिलेक्शन बना लेंगे, बिल्कुल रफ सी, हमें कोई ज़रूरत नहीं है बहुत ज़्यादा डिटेलिंग करने की। ये सेलेक्ट हो गया, थोड़ा सा ये एरिया भी सेलेक्ट कर लेते हैं और ये ठीक है। और इसका अब हम एक मास्क बना लेंगे। हम यहाँ बॉटम पर जाएंगे और क्रिएट मास्क, तो जो इसका बैकग्राउंड है वो बेसिकली रिमूव हो गया किस्म का। अगर आप मेरी तरह हो और आपको भी तकलीफ़ हो रही है कि यहाँ पर कि ये ठीक क्यों नहीं है, तो हम इसको भी ठीक कर लेते हैं। हम जाएंगे सेलेक्ट एंड मास्क पे, रिफाइन एज टूल और बिल्कुल रफ़ रफ़ इसको यहाँ फेर लेंगे। इवन तो मैटर तो नहीं करता है, पर वही वाली बात है कि आदत इतनी ज़्यादा है कि गुजारा नहीं होता। खैर, आ, ये जो एक्स्ट्रा ब्लू एरिया तो गायब हो गया है, हम इसको ओके कर देंगे। तो इस लेयर का हम नाम रख लेते हैं सब्जेक्ट, क्योंकि इसमें सिर्फ सब्जेक्ट है जिसका हमने नाम रख दिया सब्जेक्ट। अब हम क्या करेंगे कि कंट्रोल जे दबाएंगे तो इसकी कॉपी बन जाएगी। उस कॉपी को हम इसके नीचे रख लेते हैं और इसका हम नाम रख लेंगे वाटर।
नियर, क्योंकि जो करीबी पानी है हम वो सेलेक्ट करेंगे। इसका हम मास्क दोबारा सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर क्लिक करके। इधर जाके हम ब्रश टूल सेलेक्ट कर लेंगे और अपना जो फोरग्राउंड कलर है वो वाइट रखेंगे। ब्रश थोड़ा बड़ा कर लेंगे और बस थोड़ा थोड़ा इस एरिया में हम ये पानी सेलेक्ट कर लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसकी एक और कॉपी बनाएंगे, फिर से दबाएंगे कंट्रोल जे, ठीक है। इसको इसके नीचे ले आते हैं और इसका नाम रख लेते हैं वाटर फार, ओह सॉरी वाटर फार। तो अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा जो दूर दूर पानी है हम उसको मास्क इन करेंगे। हम ये अलग अलग लेयर पे इसलिए बना रहे हैं क्योंकि हम इसका जो ब्लेंड मोड है वो चेंज करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसका जो ब्लेंड मोड है वो चेंज करके हार्ड लाइट कर देंगे। हार्ड लाइट थोड़ा सा ज़्यादा डार्क किस्म का ब्लेंड मोड है, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। अगर मैं इसको हाइड कर दूँ तो आप देख सकते हो कि ये थोड़ा डार्क है। तो हम क्या करेंगे कि ये वाली लेयर तो इधर रहने देंगे, जो थोड़ा सा बाहर बाहर वाला एरिया है उस पर हम जो हार्ड लाइट है उससे अप्लाई करेंगे, क्योंकि ये लेयर इसके ऊपर है तो ये वाला एरिया हमारा वैसे के वैसे ही रहेगा और जो बाहर वाला एरिया है थोड़ा बहुत वो थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो हम इसका मास्क सेलेक्ट कर लेंगे और ये वाले थोड़े एरियाज़ हम मास्क इन कर लेंगे। थोड़ा सा यहाँ भी कर लेते हैं। अच्छा, तो अब हम क्या करेंगे कि इन दोनों लेयर्स को ग्रुप कर लेंगे। तो कंट्रोल दबा के मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, ये दोनों सेलेक्ट हुई हुई और मैं दबाऊँगा कंट्रोल जी, तो ये ग्रुप बन गया है। इसका हम नाम रख लेते हैं वाटर। तो अब हमारे पास मसला ये है कि जो हमारी रोड है वो ग्रेश किस्म की है और जो हमारा इमेज है इसमें पानी ब्लू कलर का है। हम चाहते हैं कि जो हमारा पानी है वो रोड की तरह दिखे, ऐसे लगे कि ये रोड ही है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ बॉटम पर जाएंगे और एक hue and saturation adjustment layer बना लेंगे और इसको क्लिप कर देंगे इस वाली लेयर के ऊपर। क्लिपिंग करने का क्या तरीका है, या तो आप ऑल्ट दबा के इन दो लाइंस के दरमियान क्लिक कर सकते हो या आप इधर क्लिक कर सकते हो। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये नीचे क्लिप हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जाएंगे ह्यू एंड सैचुरेशन में और हम सायान सेलेक्ट कर लेंगे।
और इसकी सेचुरेशन बिल्कुल ज़ीरो कर देंगे। सिमिलरली हम सेलेक्ट करेंगे ब्लूज़ और उनकी सेचुरेशन भी बिल्कुल ज़ीरो कर देंगे। तो क्या है कि हमारे इमेज में जितना भी ब्लू एरिया था और सायान एरिया था वो उसकी सेचुरेशन बिल्कुल ज़ीरो हो गई है। अच्छा, यहाँ पर अब थोड़ा सा मसला अब ये आ रहा है कि हमारा जो सब्जेक्ट है, अगर हम उसके ऊपर जूम इन करें तो उसमें जो ब्लूज़ हैं वो पहले से हैं और यहाँ पर थोड़े बहुत फ्रिंजेस वगैरह भी हैं। तो हम क्या करेंगे कि ये वाली ह्यू एंड सेचुरेशन जो एडजस्टमेंट लेयर है, क्योंकि ये एक ही इमेज था, हम इसको कॉपी करेंगे कंट्रोल जे और इसको हम अपने सब्जेक्ट के ऊपर ले जाएंगे और फिर हम इसको इसके ऊपर क्लिप कर देंगे ताकि वही जो सायान और ब्लूज़ इसके अंदर हैं वो भी ख़त्म हो जाएं। अब हम अपनी वाटर वाला फोल्डर है वो दोबारा खोल लेंगे और इसमें जो वाटर फार है बाहर वाला एरिया, हम उस वाले लेयर को दोबारा सेलेक्ट कर लेंगे और ये वाला एरिया हम पेंट इन कर लेते हैं। ठीक हो गया। ब्रश थोड़ा छोटा कर लेंगे। अच्छा, एक टेक्निक हमने सीखी थी, मैंने एक tutorial में सिखाई थी, आपको दोबारा बता देता हूँ। अगर आपने कोई भी चीज़ इन अ स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है तो आप क्या कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करनी है, ये वाला एरिया मास्क इन करना है, या तो मैं ये कर सकता हूँ कि इधर क्लिक करके इस तरह ड्रैग करना शुरू करूँ, तो क्या पता इतना एक्यूरेट ना हो, मैं वाइट लाइंस ख़राब कर दूँ। दूसरा तरीका ये है कि मैं एक बार यहाँ क्लिक करूँगा, मैं शिफ्ट दबाऊँगा और मैं फिर यहाँ क्लिक करूँगा, तो क्या है कि वो एक पूरी लाइन में मास्क इन हो गया है। मैं ब्रश थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, थोड़ी हार्डनेस और कम कर लेता हूँ और फिर ये वाले एरियाज़ पेंट इन कर लेता हूँ। इसकी जो ट्रांजिशन है ना वो थोड़ी एक्यूरेट होनी चाहिए, बिकॉज ये पीछे लगना चाहिए कि रोड आ रही है और आगे आके पानी बन गया है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसकी जो ट्रांजिशन है वो रियलिस्टिक किस्म की हो। तो अब हम इसको थोड़ा और रियलिस्टिक बनाते हैं। क्या है कि हमारा जो सब्जेक्ट है उसके यहाँ पर लेफ़्ट साइड पे फेस पे एक लाइट पड़ रही है जो यहाँ पर नहीं है। जो ओरिजिनल इमेज था ये वाला, इसमें यहाँ से एक लाइट आ रही है जो यहाँ पड़ रही है, लेकिन इधर यहाँ पर कोई ये लाइट की सोर्स नहीं है। तो ऐसा हो नहीं सकता कि लाइट की सोर्स ना हो और लाइट पड़ रही हो फेस के ऊपर। तो हम क्या करेंगे, सबसे टॉप वाली लेयर पे चले जाते हैं और हम एक और यहाँ पर इस पर सिंपल हम कंट्रोल ए दबाएंगे और राइट क्लिक करके फिल, और इसको हम ब्लैक कलर से फिल कर देंगे।
न्यू लेयर बना लेंगे।
ओके, और कंट्रोल डी दबाएंगे तो डीसेलेक्ट हो जाएगा। मैं आपको बताता हूँ कि हमने ये लेयर क्यों बनाई है। फिर हम जाएंगे यहाँ पर टॉप पर फिल्टर और रेंडर, और यहाँ पर हम लेंस फ्लेयर सेलेक्ट कर लेंगे।
इसमें मैं ये तीसरा वाला सेलेक्ट कर लूँगा और इसको बिल्कुल मिड में ले आऊँगा और इसको मैं ओके कर दूँगा। द रीज़न हमने ये ब्लैक लेयर इसलिए बनाई है वो ये है कि जो लेंस फ्लेयर है, जितने भी रेंडर के एलिमेंट्स हैं वो एम्प्टी लेयर के ऊपर अप्लाई नहीं होते हैं। मैं आपको बताता हूँ क्या मतलब। अगर मैं एक और लेयर बनाऊँ और फिर से मैं जाऊँ, मैं इसको हाइड कर देता हूँ। अब ये एम्प्टी लेयर है। मैं जाता हूँ फ़िल्टर, रेंडर और लेंस फ्लेयर, तो आप देख सकते हो कि ये मुझे एरर दे रहा है कि एम्प्टी लेयर के ऊपर आप नहीं बना सकते हो। तो इसलिए हमने एक एक्स्ट्रा ब्लैक लेयर बनाई थी। इसको हम ओके कर देते हैं। इस लेयर को हम डिलीट कर देंगे और इस वाली लेयर को हम ऑन कर लेंगे। अच्छा, तो अब हम ये चाहते हैं कि हमारा जो लेंस फ्लेयर है वो खाली रह जाए और जो ब्लैक बैकग्राउंड है वो गायब हो जाए। तो हमें पता है कि एक ब्लेंड मोड है जो बड़ा अच्छा है, वो क्या करता है कि ब्लैक रिमूव कर देता है और वाइट एरियाज़ को रहने देता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका जो ब्लेंड मोड है वो चेंज कर देंगे स्क्रीन पे। स्क्रीन किधर गया है? ये रहा। तो स्क्रीन क्या करता है कि ब्लैक एरियाज़ को गायब कर देता है और जो लाइटर एरियाज़ हैं उनको रहने देता है। ये जो लाइट है इसका कलर हम थोड़ा सा इसके बराबर रखेंगे, थोड़ा येलोइश होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसके ऊपर भी एक U N saturation adjustment layer बना लेंगे और इसको क्लिप कर देंगे इसके ऊपर ताकि सिर्फ इसको अफेक्ट करें। फिर हम क्या करेंगे कि इसकी जो यू है वो चेंज करेंगे, कुछ हद तक इसको येलोइश होना चाहिए। इसको हम इधर रख के देख लेते हैं और जो ह्यू है सैचुरेशन थोड़ी ज़्यादा कर लेते हैं। तो हमें ये ऑलमोस्ट एक येलोइश किस्म का चाहिए। ठीक हो गया। इसका जो साइज़ है हम बड़ा कर लेंगे। और अब एक और चीज़ है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि पहाड़ के सामने से लाइट आ रही हो, तो इसको हमने ऑलमोस्ट यहाँ प्लेस करना होगा कि ऐसा लगे कि सन की लाइट आ रही है इस पहाड़ के पीछे से। और इसको हम थोड़ा सा ज़्यादा एक्सटेंड कर लेंगे ताकि ये रियलिस्टिक लगे। ठीक हो गया। और इसको हम एंटर कर देंगे तो ये हमारे पास लाइट की एक सोर्स भी आ गई है। इसको अगर मैं गायब करूँ तो लाइट की सोर्स के बगैर ऐसे था और उसके साथ ऐसे है। थोड़ी सी मुझे ये हार्श लग रही है तो इसको हम इसकी ओपेसिटी थोड़ी कम कर लेंगे, ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट। ठीक हो गया।
अच्छा, अब हम सिर्फ एक लास्ट चीज़ करेंगे और वो है कलर लुकअप। अगर आप यहाँ राइट बॉटम पर जाओ और यहाँ पर है कलर लुकअप, इसको सेलेक्ट कर लो, इसको हम टॉप पर रखेंगे। ये भी इसके साथ खुद ही क्लिप हो गया बिकॉज हमने इन दो लेयर्स के दरमियान बनाया था, लेकिन हम इसको क्लिप नहीं करना चाहते हैं। तो इसके ऊपर सिंपल राइट क्लिक करेंगे और रिलीज़ क्लिपिंग मास्क। हम चाहते हैं कि पूरी इमेज के ऊपर अप्लाई हो। हम यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर डिफरेंट कलर लुकअप्स होते हैं, हम उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एक और तरीका ये है कि अगर आप इसके ऊपर ले जा के अपना जो माउस का स्क्रोलर है उसको मूव करो तो ये डिफरेंट ये चेंज होते जाते हैं। तो मेरे ख्याल से जो थंबनेल में आपने देखा है वो ये वाला था और मे बी ये वाला। खैर ज़रूरी नहीं है, हम कोई भी रख सकते हैं, बल्कि हम कोई डिफरेंट ही रखते हैं। ये बड़ा अच्छा लग रहा है। हम ये भी कर सकते हैं कि अगर इसको हमें ज़्यादा लग रहा है कि ज़्यादा हार्श है तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसकी जो ओपेसिटी है वो थोड़ी कम कर लेंगे। तो ये था बगैर कलर लुकअप के और ये इसके साथ। तो बेसिकली यही पूरा कॉन्सेप्ट है जिसके थ्रू आप ये इफ़ेक्ट बना सकते हो या मैनिपुलेशन कह सकते हैं इसको। ये वाला एरिया थोड़ा सा जो है हमारे ख्याल से और होना चाहिए, तो इसको भी हम मास्क इन कर लेंगे। ब्रश टूल सेलेक्ट किया और यहाँ पर भी थोड़ा सा एरिया हम पेंट इन कर देंगे। टोटली अप टू यू, मतलब जितना गुड़ उतना मीठा, जितना आप रियलिस्टिक बनाना चाहो बना सकते हो। तो हम सारी चीज़ें ग्रुप कर लेते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल जी, और हम अब बिफ़ोर और आफ्टर देख सकते हैं। थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं, बल्कि आपको मैं लेयर्स खोल के दिखाता हूँ और उसके ऊपर हम रिकैप कर लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले हमने क्या किया कि हमारा जो सब्जेक्ट है उसको कट आउट किया है बहुत ही रफली किस्म का, ठीक है, ताकि ये बिल्कुल एक अलग लेयर के ऊपर आ जाए। फिर हमने क्या किया कि जो उसके करीबी एरिया है वाटर नियर, हमने वो पानी अपीयर किया। उसके बाद क्या है कि वाटर फार, कि जो बाहर वाला एरिया है हमने वो वाला एरिया मास्क इन किया और उसका जो ब्लेंड मोड है वो चेंज करके हार्ड लाइट कर दिया ताकि वो थोड़ा डार्क किस्म का पानी नज़र आए, रोड के साथ थोड़ा बहुत मैच करे।
फिर हमने इन दोनों को ग्रुप कर दिया, उस ग्रुप का नाम रख दिया वाटर, और हमने इसके ऊपर एक hue and saturation adjustment layer लगाई। इस एडजस्टमेंट लेयर में हमने जो सायान था और जो ब्लू था उन दोनों की सैचुरेशन बिल्कुल ज़ीरो कर दी, जिसकी वजह से हमारा जो अभी इफ़ेक्ट है, जो पानी है, वो बिल्कुल रोड के साथ मैच कर रहा है। हमने वही ह्यू एंड सैचुरेशन जो लेयर है वो टॉप पे लेके आ गए अपने सब्जेक्ट के, ताकि जो इसके ऊपर ब्लू एरियाज़ हैं वो भी ख़त्म हो जाएं। अगर मैं इसको हटाऊँ तो जहाँ पर ये ब्लू एरियाज़ नज़र आ जाएंगे, तो हमने वो भी क्लीन अप कर लिया। लास्टली हमने क्या किया कि एक लाइट की सोर्स बनाई लेंस फ्लेयर के थ्रू, और फिर हमने एक कलर लुकअप लेयर बना ली। एनी हाउ, ये था एक बड़े ही मज़े का मैनिपुलेशन का tutorial. तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। अगर आप चाहते हो कि मैं इस तरह की और manipulations बनाऊं तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बता देना, बिकॉज़ अगर कोई चीज़ ज़्यादा रिक्वेस्ट होती है तो मैं फिर उस तरह की वीडियोज़ ही ज़्यादा बनाता हूँ। और याद से सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना और मेक श्योर करना कि बेल आइकन पर क्लिक कर दो, ताकि फ्यूचर में जितनी भी वीडियोस पोस्ट करूँ वो आपको मिलती रहें।